Hello friends, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं कुछ मीठा। अगर आपका मन हो खाने का कुछ मीठा तो पाँच मिनट में हम इस रेसिपी को बना सकते हैं। इसके लिए हमने लिया है, ये है कच्चा नारियल। हम ऊपर का छिलका जो है ब्राउन पार्ट, उसे हम हटा देंगे चक्कू से। देखिए, इजीली हट जाता है, इसे हटाने में कोई झंझट नहीं होगी। आप सोचेंगे अब ये नहीं रहेगा तो हम कैसे बनाएँगे, तो आपको इससे भी कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास कच्चा नारियल ना हो तो आप सूखा नारियल ले लीजिए, उसको पतला पतला कट कीजिए और मिक्सी में डाल के ग्राइंड कर लीजिए। आपका नारियल का बुरादा बन के तैयार हो जाएगा। या तो आपके पास अवेलेबल हो तो नारियल का बुरादा ही डाल दें थोड़ा सा। हमारे पास ये पड़ा था तो इसलिए हमने सोचा कि इस चलिए कुछ मीठा ही बना लिया जाता है। इसका हम सभी को साफ़ करके धो लिए हैं और इसको छोटा-छोटा टुकड़ों में हम कट कर लेंगे। इसे कट करने के बाद अब हम इसको लेंगे एक मिक्सी का जार और उसमें हम डाल के इसे ग्राइंड करेंगे। आप चाहे तो नारियल का बुरादा इसके जगह पे ले सकते हैं या सूखा नारियल को भी ग्राइंड करके ले सकते हैं। देखिए, सभी को हमने कट कर लिया है। अब इसे हम डालेंगे मिक्सी में और इसे सिर्फ दो या तीन बार आप घुमाएंगे, बिल्कुल ईजिली तुरंत ही ये छोटा-छोटा बुरादा बन के तैयार हो जाएगा। देखिए, बिल्कुल इसका हमें पेस्ट नहीं बनाना है, ऐसे ही दरदरा हमें पीस लेना है। अब हम इसे एक प्लेट में फिर से ट्रांसफ़र कर देंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए, ना ही इसमें आपको घी की ज़रूरत है, ना ही खोआ, ना ही मावा, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई और इसमें डालेंगे अपना ये नारियल ग्राइंड किया हुआ। ना ही इसमें हम घी डालेंगे, ना ही कोई और चीज़ डालेंगे, क्योंकि हमें नारियल में जो है वो वैसे भी बहुत ज़्यादा इसमें तेल होता है, ये अपने आप अपना तेल जो है रिलीज कर देता है, इसलिए हमें कोई घी या तेल की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पे चलाते हुए इसे भूनेंगे। आप इसे तीन से चार मिनट तक भून सकते हैं। इसका कलर जो है नहीं चेंज करना है, सिर्फ हमें इसको भूनना है ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी हो, पानी मतलब इसका जो एक कच्चा नारियल है तो इसमें दूध है, वो दूध जो है हल्का सा इसका पूरा ग्रीस जाए। देखिए, इसमें से भाप निकल रही है। अगर आपके पास नारियल का बुरादा हो तो इससे ऐसे भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसे बनाने के लिए हम पहले उसको ऐसे ही डाल के और इसमें डाल देंगे हम आधी कप मलाई वाला दूध। आप सिर्फ दूध को भी डाल सकते हैं, मलाई से कोई मतलब नहीं है। हमारे पास था मलाई सहित दूध तो उसको हमने डाल दिया है। सिर्फ आधा कप डालें। आप सूखा नारियल लें तो उसमें तुरंत सूखा नारियल डाल के तुरंत दूध भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें लेंगे तीन चम्मच, बड़ा चम्मच है, तीन चम्मच चीनी। ये खाने वाले चम्मच से लेंगी तो पाँच से छः चम्मच हो जाएगा। जितना हमारा ये ग्रेट किया हुआ नारियल था उससे हमारा चीनी जो है थोड़ी ज़्यादा है। ज़्यादा हमने चीनी क्यों लिया है वो भी मैं आ, आगे आपको बताऊंगी। चीनी हमें थोड़ा ज़्यादा ही लेना है। जितना हमारा नारियल था उसका करीब दोगुना हमारी चीनी है। अब हम ले लेंगे दूसरी कढ़ाई में तीन से चार चम्मच चावल का आटा। आप इसके जगह पे सूजी भी ले सकते हैं। ये हमने चावल का आटा लिया है। इसमें भी ना ही हमने कोई घी डाला है, ना ही तेल डाला है। इसको ऐसे ही हम रोस्ट करेंगे, थोड़ा सा इसे भूनेंगे, इसका कलर ना चेंज हो, थोड़ा सा बस इसका कच्चापन जो है निकल जाए। इसे हम भूनने के बाद अब फिर से हम देखेंगे अपना नारियल और चीनी दूध। ये देखिए, ये भी बिल्कुल सूख ही रहा है। अब हम एक छलनी ले लेंगे और अपना भुना हुआ आटा को इसमें छान लेंगे। इस तरह से छानने से क्या होगा कि इसमें जो है गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी, ये तुरंत का तुरंत पूरा अच्छे से नारियल में मिक्स हो जाएगा आटा जो है। देखिए, हमने आटे को छान लिया है। आप आटे की जगह पे सूजी का भी यूज कर सकते हैं, उसे भी हल्का सा रोस्ट कर लें और इसे डाल दें। अगर व्रत में खाना हो तो इसे बिना सूजी आटा का ही बना लें तो भी आपकी मिठाई बहुत ही परफेक्ट बनेगी। देखिए, अब हम गैस का फ्लेम बंद कर दिए हैं और ले लेंगे हम एक प्लेट। आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं, कोई कंटेनर हो या कोई थाली भी ले सकते हैं सिंपल सी। हमने एक प्लेट ले लिया है, उस पर हम थोड़ा सा लगाएंगे घी और प्लेट को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे ताकि इसमें चिपके ना। देखिए, प्लेट को ग्रीस करने के बाद अब हम थोड़ा सा ही घी इसमें भी डाल दिए हैं, थोड़ा सा टेस्ट इसका बढ़ जाएगा। आप इसमें इलायची पाउडर भी डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, हमने नहीं डाला है। आप अपने इच्छा के अनुसार फ्लेवर के लिए डाल सकते हैं। देखिए, घी को हमने डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम सभी बैटर को अपने प्लेट पे ट्रांसफ़र करेंगे जो हमने ग्रीस करके रखा है।
देखिए, सभी को हमने ट्रांसफ़र कर दिया है। अब ये ज़्यादा गर्म नहीं है। अब इसे हम हाथों से भी छू सकते हैं और हाथों से अच्छे से इसे फैला लें। आप जितना मोटा या पतला रखना चाहें उतना मोटा या पतला रख सकते हैं अपने हिसाब से। देखिए, ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही चिकना सा डो टाइप बन गया है। ये ईजली कोई दिक्कत नहीं होती है, बहुत ही अच्छे से सेट हो जाता है। देखिए, इसी तरह हम सेट कर लिए हैं और इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दिए थे। 10 मिनट बाद देखिए बिल्कुल ही सूख चुका है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इससे पहले हम ये नारियल की बर्फ़ी है तो इसलिए हमने थोड़ा सा सूखा वाला नारियल इसके ऊपर से छिड़क लेंगे ताकि देखने में थोड़ा अच्छा लगे। और इसकी कटिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसा चाहें आप वैसी कटिंग कर सकते हैं। फिर से आपको याद दिला दे रही हूँ, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पे पहली बार हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखिए, सारी हमने कटिंग कर ली है। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा डाल देंगे कटा हुआ बादाम। आप इसे सिंपल भी रख सकते हैं क्योंकि ये नारियल की बर्फ़ी है, इसलिए इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा है। आपको किसी और चीज़ की डालने की या किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। इसको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट और बहुत ही अच्छी बनी है ये बर्फ़ी। एक बार ज़रूर बनाकर देखना। आपको हमने दो तीन ऑप्शन बता दिया है, आपके पास जो अवेलेबल हो आप उस चीज़ से बनाएं। देखिए हमने सारे को एक प्लेट में निकाल लिए हैं। देखिए आप इसे चाहे जितना दिन तक रख कर खा सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।